मशूर भोचपूरी आक्ट्रिस ने की खुदखुशी फासी के फंदे से लटका मिला अकांशा दूबे का शब मौट से चंद घंटों पहले ही डाला था सोशल मीडिया पोस्ट वीडियो में डांस करती दिखी थी आक्ट्रिस आक्ट्रिस की अचानक मौत पर खड़े हुए सवाल भोचपूरी फिल्म इंडस्ट्री से एक बहुत ही शौकिंग खबर आई है जिसने हर किसी को सकते में डाल दिया है भोचपूरी फिल्मों की बपुलर आक्ट्रिस अकांशा दूबे ने खुदकुशी कर ली है सिर्फ 25 साल के उम्र में अकांशा ने मौत को गले लगा लिया है रिपोर्ट्स के मुताबिक अकांशा दूबे ने वारनसी के एक होटल के कमरे में फांसी के फंदे से जूल कर जान दे दी है एक्ट्रिस का शव उनके होटेल रूम में फासी के फंदे से जूलता मिला है बताया जा रहा है कि 25 साल के अकांचा दूबे हाल ही में अपने प्रोजेक्ट की शूटिंग के लिए बनारस की साल नाथ गई हुई थी एक्ट्रिस ने बीते दिन अपने प्रोजेक्ट की शूटिंग भी की और फिर वापिस अपने होटेल लोट गई थी लेकिन इसके बाद रविवार सुभा एक्ट्रिस का शव फासी के फंदे से जूलता मिला है उत्तरफ्रदेश पुलिस ने रिपोर्ट दर्च कर मामली की जांच भी शुरू कर दी है सिर्फ 25 साल की अकांशा की खुदकुशी की खबर ने उनके फैंस को सदमे में डाल दिया है वहीं एक खुबसूरत और टैलेंटिड आक्ट्रिस की मौट से भोचपुरी फिल्म इंडस्ट्री में भी मातम पसर गया है हाला कि अकांशा की अचानक मौट पर कई सवाल भी खड़े हो गये हैं दरसल खुदकुशी से कुछ घंटों पहले ही अकांशा ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया था जिसमें वो डांस करते हुए अपनी बोल्ड अदाय दिखा रही है वहीं आज ही भोचपुरी सुपरस्टार पवन सिंग के साथ अकांशा का एक गाना भी रिलीज हुआ है जिसके पोस्टर की तस्वीर अकांशा ने इंस्टाग्राम के स्टोरी सेक्शन में भी शेयर की थी अब हर कोई सवाल कर रहा है कि अकांशा दूबे ने ऐसा किस वज़ा से किया अचानक ऐसा क्या हुआ कि अकांशा ने होटल में जाने के बाद सुसाइट जैसा कदम उठा लिया अकांशा के निधन की ख़बर सो उन फैंस बुरी तरह से सदमे में है उन्हें यकीन नहीं हो रहा कि जो अक्ट्रेस कुछ घंटों पहले तक इंस्ट्राग्राम पर वीडियो शेयर कर रही थी और शूट पर भी थी अचानक उसके साथ ऐसा क्या हुआ कि अक्ट्रेस ने चुपचाप मौत को गले लगा लिया अब इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस ने भी मामली की जाज शुरू कर दी है आपको बता दें कि 25 साल की अकांशा दूबे का जन 21 अक्टूबर 1997 को उत्तर प्रदेश के मिर्जापूर में हुआ था वो कई भोचपूरी फिल्मों में भी काम कर चुकी थी अकांशा ने साल 2019 में फिल्म मेरी जंग मेरा फैसला से अपने फिल्मी करियर की शुरूआत की थी इसके बाद अकांशा ने मुझसे शादी करोगी, वीरो की वीर और फाइटर किंग जैसी भोचपूरी फिल्मों में भी काम किया था अक्ट्रिस होने के साथ ही अकांशा सोशल मीरिया स्टार भी थी, वो इंस्ट्राग्राम पर खुब आक्टिव रहा करती थी उनकी प्रोफाइल देखने से मालूम चलता है कि उन्हें डांस का खुब शौक था, इंस्टा पर अकांशा दूबे के करीब 17 लाग फॉलवर्स हैं अकांशा दूबे अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी चर्चा में थी, वो आक्टर समर सिंग को डेट कर रही थी इसी साल वैलन्थाइन दे के मौके पर अकांशा दूबे ने समर सिंग के साथ रोमांटिक तस्वीरे इंस्टाग्राम पर शेयर कर अपना रिलेशन्शिप ओफिशिल किया था लेकिन अब अकांशा सब कुछ छोड़ कर इस दुनिया से जा चुकी है और हर कोई अब यही जानना चाहता है कि अकांशा ने इतना बड़ा कदम आखिव क्यों उठाया Bureau Report E24 झाले कुछ जाना चाहता है र कम आखिव कि उर शेयर है तो यहिए जाना चाहता रिलेशन्टा कि अजया मैं टता रिलेशन्टा कि अपिए दानको अपिए्या